हाय फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। Bitcoin के इस मूव को देख के आपके अंदर भी एक एक्साइटमेंट ज़रूर आ गई होगी। तो यहाँ से Bitcoin का आगे क्या लगता है और दूसरे कॉइन के अंदर हमें क्या लगता है जो आप हमसे लगातार पूछ रहे हो, और टॉप कॉइन्स के बारे में भी हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो बने रहिएगा हमारे साथ में। चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उम्मीद करता हूँ वीडियो को तो अभी तक आपने लाइक कर ही दिया होगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। दोस्तों, इंडियन मूवीज़ के अंदर एक फेमस डायलॉग है कि किसी को इतना भी मत डराओ कि डर ही ख़त्म हो जाए। ऐसा लगता है बीस हज़ार डॉलर से नीचे दस बारह हज़ार डॉलर आ जाएगा। उसको सुन सुन के लगातार कोई भी इवेंट होता है तो एकदम से हाइप हो जाती है। अभी इमरजेंसी मीटिंग की बात हो रही थी, फेड की इमरजेंसी मीटिंग है मंडे को, क्या होगा, ये हो जाएगा, पता नहीं क्या हो जाएगा। दोस्तों, understand the logics, understand the things कि मार्केट में एक्चुअल में क्यों ये सारी बातें आती हैं और क्यों Bitcoin यहाँ पे टिका हुआ है। एक और आपको बात यहाँ पे समझने की क्या है, Bitcoin ऑलरेडी ओवरसोल्ड सिचुएशन में है टेक्निकली भी, और आप देखोगे इंस्टीट्यूशन का जिस तरह से नज़रिया चेंज हो रहा है, एक्यूमुलेशन देखने को मिल रही है, तो यानी कि आपको साढ़े अट्ठारह हज़ार डॉलर दो हज़ार बीस के बाद सिर्फ एक ही बार ऐसा हुआ, इसके नीचे क्लोज किया, अदरवाइज वहाँ पे कभी क्लोज नहीं किया। बार बार अपॉर्चुनिटी दे रहा है पैसा कमाने की। लेकिन यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं पंपटोबर की, जैसा कि हमने आपके साथ में दो दिन पहले शेयर किया था। पंपटोबर मतलब हमें यहाँ पे उम्मीद है एक पंप देखने की, उसके बारे में समझाएंगे। लेकिन सबसे पहले समझिए कि क्या न्यूज़ अभी चल रही है। जैसा कि हम सबको पता था, जो अगर डी एक्स वाई इंडेक्स की बात करते हैं, डॉलर जो है लगातार हाइप क्रिएट हो रही थी, उसकी ऑल टाइम हाई पे जा रहा था। अब जैसे ही वो नॉर्मल हो रहा है या करेक्शन के अंदर आ रहा है, तो ओवरऑल स्टॉक मार्केट की बात करें या Cryptocurrency market, खासकर अगर मैं Bitcoin की बात करता हूँ, उसके अंदर दोबारे से यहाँ पे स्टेबिलिटी होती दिख रही है या रिकवरी होती दिख रही है। एक तो ये एक बड़ा रीज़न है। दूसरी अगर मैं बात करता हूँ, लगातार जो चीज़ें निकल के आ रही हैं वो कहीं ना कहीं इंटरेस्टिंग निकल के आ रही हैं। यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन की एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो कांग्रेस, जैसे हमारे यहाँ संसद होती है ऐसी वहाँ पे कांग्रेस होती है, उसमें लॉ पास करने के लिए बात करी जा रही है कि जल्दी से जल्दी Crypto रेगुलेशंस क्लियर हों। अल्टीमेटली हम सबको पता है यूएस जो करता है ज़्यादातर लोग उसको फॉलो करते हैं। अगर वो एक चीज़ ऐसी लेता है, क्लैरिटी आती है, तो ओवरऑल ग्लोबल उसके अंदर हमें क्लैरिटी देखने को मिलेगी।
एक और बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है, एन वाई डी I जी एक BiTCOIN कंपनी है, 720 मिलियन डॉलर जो है वो रेज किए हैं उन्होंने BiTCOIN बाय करने के लिए इंस्टीट्यूशन से। तो इसने भी माहौल बनाया। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग बात है यहाँ पर, हम सबको पता है यूएस डॉलर कितनी सप्लाई है, किसी को नहीं पता। यहाँ पर माल छापा जा रहा है और फेड कंटिन्यू राइज इंटरेस्ट जिस हिसाब से कर रहा है, फिलहाल तो सिचुएशन डोलमोल हो सकती है Cryptocurrency market BiTCOIN के लिए, लेकिन अगर लंबे समय के लिए देखते हो तो यहाँ पर BiTCOIN और सिल्वर और गोल्ड की बात करते हैं तो उसके अंदर आपको यहाँ पे जो है हाइप इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। एक अपॉर्चुनिटी बाइंग यहाँ दे रहा है, ऐसा कहना है रॉबर्ट कियोसाकी की, जो रिच डैड और पुअर डैड के जो ऑथर हैं, एक बड़ा नाम है, इन्वेस्टिंग को समझते हैं। अगर वो बात ऐसी कह रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसके पीछे आपको भी थोड़ा सा रिसर्च करनी चाहिए। और कॉइन बेस को लेके जो इशूज़ निकल के आ रहे थे कि बैंक्स वहाँ पे जो है इश्यूज निकल के आ रहे थे, वो फिक्स कर रहा है सपोर्ट करने के लिए। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं जो आपको लगातार अप टू डेट रहनी चाहिए, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर BiTCOIN के अंदर एक बड़ा पंप हमें देखने को मिल सकता है। 25-30% हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं पंपटोबर अक्टूबर, लेकिन क्या होता है अमूमन अगर रिसर्च देखते हो, सारी चीज़ों को समझते हो तो आपको आइडिया लगेगा। अक्टूबर का जो पहला और दूसरा हफ्ता होता है ना, वो ठीक होता है, अच्छा होता है, थोड़ा हमें मोमेंटम देखने को मिलती है पॉजिटिव। मिड में थोड़ा सा ठंडा हो जाता है BiTCOIN और Cryptocurrency market की बात करते हैं। लेकिन जब हैलोवीन इनका जो पास आता है और वो 31 अक्टूबर को है, HALLOWEEN EFFECT जिसे बोला जाता है, और उसके आसपास लास्ट वीक में भी हमें एक अच्छा पंप देखने को मिलता है। अब ये Halloween strategy को भी थोड़ा समझा देता हूँ आपको, होती क्या है Halloween strategy, HALLOWEEN EFFECT या हैलोवीन इंडिकेटर की बात करते हैं। एक मार्केट टाइमिंग स्ट्रेटजी है। स्टॉक परफॉर्म बेटर करते हैं अक्टूबर जो है 31 के बाद में हैलोवीन से लेके मई तक। आपको अमूमन कह लीजिए कि जो 5-6 महीने होते हैं यहाँ पे ज़्यादा बेटर परफॉर्म करते हैं स्टॉक्स, और यही चीज़ हमें Cryptocurrency market के अंदर भी देखने को मिली है। और यहाँ पे बोला जाता है कि अगर आप बाइंग कर रहे हो स्टॉक्स की या crypto करेंसी की, नवंबर या पूरे विंटर में अगर आप होल्ड करते हो तो एक अच्छा आपको रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है। और अगर पीछे के ट्रैक रिकॉर्ड की बात करते हैं तो अमूमन नवंबर, दिसंबर, अक्टूबर अच्छा ही होता है Cryptocurrency market के लिए, अगर आप ओवरऑल सिचुएशन को यहाँ देखते हैं तो आप समझ लीजिएगा पहला दूसरा हफ्ते के अंदर एक स्पाइक देखने को मिल सकती है, मिड थोड़ा ठंडा रह सकता है अक्टूबर के अंदर, और फिर लास्ट वीक जो है अक्टूबर का वो एक बड़ा हो सकता है। इस हिसाब से अपनी कैलकुलेशन कीजिएगा। आप थोड़ा सा और इसको डिटेल में समझोगे, पढ़ोगे तो आपको रिसर्च करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा मैं यहाँ क्या कह रहा हूँ।
ये तो थी पंपटोबर को लेके बात, लेकिन अगर मैं Bitcoin की बात करता हूँ, जैसा कि हम लगातार आपको बोल रहे हैं, साढ़े अट्ठारह हज़ार डॉलर पे इसको एक सपोर्ट है, यहाँ पे अगर मेंटेन करता है तो अच्छी बात है। लेकिन फ़िलहाल अगर मैं बात करता हूँ रेजिस्टेंस की, तो ये जो रेजिस्टेंस है चैनल का टॉप कह लीजिए या पचास डेली मूविंग एवरेजेस की बात कह लीजिए, जो कि आता है लगभग बीस हज़ार दो सौ तीन सौ डॉलर, वो फ़िलहाल इसके लिए एक रेजिस्टेंस है। और एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जो निकल के आता है वो है इक्कीस हज़ार डॉलर। अगर हम चाहते हैं यहाँ से एक बड़ा मूव देखना, तो ये जो दो लेवल हैं फ़िलहाल इसको यहाँ से पार करना पड़ेगा। अगर पीछे का रिकॉर्ड Bitcoin मेंटेन करता है, पच्चीस तीस परसेंट का स्पाइक लेता है, तो ये पच्चीस चौबीस हज़ार डॉलर भी आपको आने वाले टाइम के अंदर लगता दिख सकता है। इसकी पॉसिबिलिटी को भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। लेकिन अगर मैं रेजिस्टेंस की बात करता हूं तो बाईस साढ़े बाईस हज़ार से लेके तेईस हज़ार डॉलर भी इसके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। वहाँ पे आपका जो है दो सौ मंथ वीकली मूविंग एवरेज भी आ रही हैं, पचास जो है मंथली मूविंग एवरेज भी आ रही हैं, तो वो एक कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। अगर हम चाहते हैं कि मोमेंटम यहाँ चेंज हो तो एक्चुअल में हमने जो ध्यान देना है कि तेईस हज़ार डॉलर से ऊपर, तेईस हज़ार पाँच सौ डॉलर से ऊपर ये क्लोज करता है, तभी नई जो है हम कह सकते हैं कि हाँ रिवर्सल हमें देखने को मिल रहा है, अदरवाइज़ ये यहीं डोल मोल करता दिखेगा। अगर यहाँ पर ये क्लोज करने में कामयाब होता है इस महीने के अंदर तेईस हज़ार साढ़े तेईस हज़ार डॉलर से ऊपर, तो आप उम्मीद कीजिएगा आने वाले टाइम के अंदर दो महीने बड़े ज़बरदस्त Bitcoin के लिए हो सकते हैं। ये तो थी Bitcoin को लेके बात। अब हम बात कर लेते हैं Ethereum की। Ethereum के अंदर हमने ऑलरेडी हाइप देखी थी। फिलहाल अगर मैं बात करता हूँ साढ़े तेरह सौ डॉलर इसके लिए रेजिस्टेंस है, लेकिन अगर आप लेके चल रहे हो यहाँ पे दो सौ अस्सी डॉलर जैसे हमने अब बताया कि एक सपोर्ट मिल रही है, अगर वहाँ आपको एंट्री मिलती है तो आप एंट्री लेके चलिएगा। यहाँ पे जो है पंद्रह साढ़े पंद्रह सौ डॉलर इसका एक टारगेट पहला लेके चल सकते हो और आने वाले टाइम के अंदर ये आपको सत्रह सौ, अट्ठारह सौ, इनफैक्ट उन्नीस सौ डॉलर भी कुछ महीनों के अंदर देखने को मिल सकता है। यहाँ पे हमने कुछ कॉइन्स के लिस्ट भी शेयर करी थी, पांच कॉइन्स की। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो देख लीजिएगा। उसके अंदर कुछ दो न्यूज़ बेस्ड कॉइन थे, वो भी हमने शेयर किए थे। एक था आर एस आर, उम्मीद करता हूँ एक ही दिन के अंदर बीस पच्चीस परसेंट का आपने प्रॉफिट कमाया होगा। दूसरा एक कॉइन था न्यूज़ बेस्ड जो था वो था कावा। कावा के अंदर भी हम उम्मीद कर रहे हैं कि आप एक अच्छा रिटर्न दे के वो दे के जा सकता है, तो उस पर भी ज़रूर नज़र बना के रखिएगा। बाकी और जो कॉइन्स हैं वो जो है आप हमारी ये लिस्ट ज़रूर चेक करिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे Matic को लेके। Matic की अगर मैं बात करता हूँ तो फ़िलहाल ये एक रेजिस्टेंस जोन को टेस्ट कर रहा है जो कि आता है ज़ीरो पॉइंट एट डॉलर। अगर उसके ऊपर जाता है तो ये भी आपको ज़ीरो पॉइंट नाइन वन डॉलर जो कि इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, फिबोनाची की रेशियो की बात करें या आपका दो सौ मूविंग एवरेजेस की बात करें, वो एक रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है। अगर इसके ऊपर जाता है तो आने वाले टाइम के अंदर पंपटोबर अगर अच्छा निकल के आता है तो ये एक डॉलर तक भी ट्राई कर सकता है। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहे हो तो ये डेढ़ दो डॉलर और ऑल टाइम हाई को भी फ्यूचर में लगातार आपको दिख सकता है।
XRP को लेके कहीं ना कहीं अब चीज़ें सीरियस निकल के आ रही हैं, लेकिन आप ध्यान रखिएगा फिलहाल रेजिस्टेंस जो है ये 200 जो डेली मूविंग एवरेजेस हैं वो इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रही है जो आती है 0.46 डॉलर। अगर आप एंट्री लेना चाहते हो तो इसके ऊपर एंट्री बना, अगर ये क्लोज करता है तो ही आप एंट्री लीजिएगा। लेकिन अगर मैं देखता हूँ जिस हिसाब से चीज़ें निकल के आ रही हैं, दिसंबर में हम उम्मीद कर रहे हैं कि अगर चीज़ें सॉल्व होती हैं तो ये भी आपको यहाँ से 50 से 100% का प्रॉफिट दे के जा सकता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों Solana को लेके। Solana के अंदर कुछ इश्यूज़ निकल के आ रहे हैं, ब्लॉकचेन के इश्यूज़ निकल के आ रहे हैं, कभी वो डाउन हो जाती है, 8 बार इस साल में ऐसे इश्यूज़ आ चुके हैं, तो कहीं ना कहीं कंसर्न तो है। तो ये जो है कहीं ना कहीं जब तक ये फिक्स नहीं होता तो बेटर है ऐसे कॉइन से दूरी बना के रखो। लेकिन हाँ, अगर आप रिस्क ले सकते हो तो 33 से 36 डॉलर जो है इसका एक रेजिस्टेंस जोन है, इसके ऊपर जाता है तो ये भी हो सकता है आपको 50-55 डॉलर पे इन फ्यूचर देखने को मिले। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, काम की लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर कर दिया ट्विटर, Telegram, व्हाट्सएप, जहां आपका मन करे। हमारी कोशिश रहती है कि आपको कुछ सिखा सकें और जो भी update आ रही है उसके बारे में लगातार आपको बता सकें। तो हमारा मोटिवेशन बनाए रखिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। अभी के लिए बता लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।